नमस्कार, हम पढ़ रहे हैं शैलेश मटियानी का लिखा हुआ उपन्यास सवित्तरी। अब तक इसके पाँच भाग के वीडियो में बना चुकी हूँ, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। अभी सुनते हैं पांचवा, छठा भाग। अलोपी बाग में राजधानी के फ्लैट पर वह आज लगभग दस ग्यारह दिनों के बाद पहुँचा था। राजरानी सबसे ऊपर तीसरी मंजिल पर रहती हैं और घर की बनावट कुछ ऐसी है कि नीचे मंजिलों में से कोई आपसी सरोकार नहीं। सिर्फ़ सवा छः बजे थे, मगर सर्दियों में छीट छोटे पड़ते दिन के कारण गली में अच्छा खासा अंधेरा हो गया था। साइकिल में ताला लगाकर मकान के भीतरी गलियारे में खड़ी करके वह अपनी ऊपर की मंजिल के लिए सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। सीढ़ियों पर भी अंधेरा था और शायद इसीलिए राजरानी के फ्लैट के बरामदे में भरे अंधेरे के पार का दृश्य उसे साफ़ साफ़ दिख गया। फ्लैट का मुख्य दरवाज़ा बंद था, बरामदे की बत्ती जल, जली न थी, बैठक वाले कमरे में भी बहुत तेज रोशनी नहीं थी। मगर अंधेरे में चलकर आने के कारण भटनागर के हाथ में थमा कांच का गिलास और उसमें लगभग आखिरी घूंट भर को रह गई शराब भी उसे साफ़ साफ़ दिख गई। राजरानी सामने वाले सोफे पर पौराणिक नायिकाओं की तरह अलस मुद्रा में अधलेटी पसरी थी। उसे अचानक ही याद आया कि आज सुबह ही तो निगम साहब कह रहे थे कि अलोपी बाग में मंजूश्री कन्या मंदिर खोलने की योजना बना रहे हैं। मंजूश्री राजरानी की दिवंगत बेटी का नाम था और राजरानी ने निगम साहब को ही नहीं, खुद उसे भी बताया था कि वह लड़की भी उन्हें निगम साहब से ही हुई थी और अब यह पप्पू है। इसी के ट्यूशन पर जनार्दन को लगा यहाँ पर अलोपी बाग आना होता था। भीतर के परिदृश्य से चकित और हतप्रभ हुआ सा वह उल्टे पाँव उतरने को हुआ था कि पहले खट से बरामदे की और फिर बरामदे से लगी हुई सीढ़ियों पर की बत्ती जल उठी। अरे, आप हैं माँ साहब, कहती राजरानी उसके बिल्कुल सामने पहुँच गई। मैं जो सोचूं सीढ़ियों पर से ऊपर उठती आवाज़ एकाएक खामोश हो गई। पप्पू राम तो अभी खेलने से नहीं लौटे हैं, जाने कब लौटे। मगर आप भीतर आइए ना, एक प्याली चाय पीते जाइए। कल निगम साहब बता रहे थे कि आप बहू को ले आए और पिता भी बनने वाले हैं, मगर मिठाई का डब्बा तो आपने, आपके हाथों में कभी देखा नहीं। राजरानी ऐसी ही हँसी, जैसे बरामदे में खड़े किसी नौसिखुए चोर पर हंस रही हूँ। वह अजब मानसिक संकट की स्थिति में फंस गया, किसी तरह बोला, ऐसा है जब पप्पू महाशय घर पर नहीं है, बेकार में आपको डिस्टर्बेंस होगी। अरे भाई, यही तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि डिस्टर्ब होने की कोई बात नहीं। कहते हुए राजरानी ने कुंडा गिराकर दरवाज़ा पूरा खोल दिया। आइए आइए। कहने में में मुँह शायद कुछ ज़्यादा खुला और जनार्दन को लगा कि शायद राजरानी ने भी कुछ ले रखी है। उसके कमरे में पाँव रखते ही कोच पर लगभग पसरे पड़े भटनागर की त्वचा पर लगभग वैसी ही प्रतिक्रिया हुई जैसे मैना के पीठ पर बैठते ही तालाब में पसरी भैंस खाल पर होती है।
भटनागर के मुँह में अब इस वक्त पान का बीड़ा भरा था, इसीलिए नमस्कार का उत्तर उसने सिर्फ़ सिर हिला कर दिया। राजरानी उसे भटनागर साहब के सामने छोड़कर भीतर चली गई। लगभग पाँच सात मिनट बाद चाय नमकीन लेकर लौटी। तब तक मैं जनार्दन को लगा कि वह भटनागर साहब से युद्ध करते करते पूरी तरह थक चुका है। राजरानी ने चाय छोटी तिपाई पर रखी ही थी कि जाने कैसे जनार्दन के मुँह से निकल गया। निगम साहब से इधर आपकी मुलाकात कई दिनों बाद से नहीं हुई, शायद भटनागर साहब। राजरानी में हुई प्रतिक्रिया को उसने देखा ही नहीं तो नहीं, लेकिन जैसे सुना हो, आँखें तो उसकी भटनागर साहब में ही अटकी थी। राजरानी बिल्कुल उसकी बगल वाली कुर्सी पर बैठ चुकी थी। इस औरत में जाने कैसी एक मायावी सी उष्मा है, अपने निकट बैठे व्यक्ति पर अपने को हवा में बहती गंध की तरह उड़ेलती है। पप्पू की ट्यूशन के क्षणों में भी वह अक्सर ऐसा अनुभव करता रहा है कि और इस वक्त तो अब साफ़ साफ़ अनुभव होने लगा था कि वह सिर्फ़ अपनी मांसलता की उष्मा में ही नहीं, बल्कि अच्छी खासी मात्रा में ली हुई शैंपेन में भी है। जनार्दन अभी विमूढ़ सा अपने में ही धसा दिया गया था, पड़ा था कि उसे पता चला कि जाने कैसे और कब भटनागर साहब वार्तालाप में हो गए हैं। जैसे जनार्दन के आने से पहले अधूरी छूटी हुई बात को पूरा करने जा रहे हों। तो ऐसा है कि राजरानी जी की जो उदाहरण उस सिलसिले में मैं आपको दे रहा था, वह भीष्म पर्व में से था। भीष्म पितामह ने युधिष्ठिर से कहा था कि भोजन करते समय हाथ पाँव धोकर पूर्वाभिमुख होकर बैठना चाहिए। जहाँ तक हो सका मैंने अपने जीवन में इस नियम को निभाया है। पचास की उम्र में भी मेरी इच्छा, मेरी अच्छी तंदुरुस्ती का रहस्य यही है। क्यों साहब, आपकी उम्र क्या होगी? यही तीस इकतीस। आपके जन्म स्थान में क्या बृहस्पति उच्च का है, यानी एग्जॉस्टेड? और केंद्र में चंद्रमा और शुक्र हैं? हाँ निगम साहब, क्या हमें याद कर रहे थे? इस बा, इस बीच कभी? इधर लंबे अरसे से सचमुच मुलाकात नहीं हुई। कहिएगा, कभी हमारी तरफ़ निकल आए तो शतरंज रहे। हाँ तो राजरानी जी, आप क्या ज़िक्र कर रही थी कि फर्रुखाबाद की तरफ़ आप इसी महीने जाने वाली हैं? हाँ मम्मी जी का बुलौआ आया है। यहाँ निगम साहब बच्चियों का एक स्कूल खोलना चाहते हैं और उद्घाटन हमारी मम्मी जी से करवाना चाहते हैं। पापा तो आपको पता है, जब हम सिर्फ़ दस वर्ष की थी तभी चल बसे थे। आपके ट्रांसफ़र का क्या हुआ? यहाँ के ट्रक ओनर्स एसोसिएशन की तरफ़ से मेमोरेंडम ऑफ़ गया है लखनऊ। आजकल ईमानदारी का मतलब हो गया है ज़्यादती। खैर, अब सरकार हमारा यहाँ से ट्रांसफ़र भी करेगी। तो जहाँ तक हम चाहेंगे और प्रमोशन पर। फर्रुखाबाद से आप हमें लोग, हम लोगों के लिए दो बढ़िया सी पर्दे ज़रूर लेते आएँगे। जनार्दन को लगा कि जैसे अगले किसी भी क्षण वह व्यक्ति अच्छा तो मैं चलूँ कह देगा और इसका उठकर जाना राजरानी के पास बाघ के घायल किए हुए पशु की तरह छूट जाना होगा। एकाएक वह अपनी पूरी शक्ति लगाकर उठा और अच्छा नमस्कार कहता हाथ जोड़े जोड़े दोनों की ओर घूमता बाहर बरामदे में निकल आया।
यहाँ चतुर्मास में ज़्यादा मारक उसम हो, उमस होती है। वह पसीने में लथपथ हो चुका था। गलियारे में से साइकिल बाहर निकालने के से पहले उसे रुमाल से अपनी छाती और पीठ पर का पसीना पोछा, फिर तेज़ी से साइकिल चलाता निगम साहब की घर की ओर निकल पड़ा। वह खुद नहीं समझ पा रहा था कि इस वक्त निगम साहब के घर जाने की ज़रूरत ही क्या है। जाने क्यों उसे सिर्फ़ इतना अनुभव हुआ कि भटनागर प्रेतछाया की तरह अभी भी उसके अस्तित्व पर लदा हुआ है। उसने असमंजस में होते होते अंततः दो टूक फैसला ले लिया था कि अब राज रानी वाली ट्यूशन पर नहीं जाएगा। कॉलबेल बजने के साथ ही किसी के उठने और कमरे में कुछ बजने की ध्वनि सुनाई पड़ी। कौन है? कि जवाब में मैं हूँ निगम साहब भट्ट। सुनते ही निगम साहब ने दरवाज़ा खोला तो दरवाज़ा एकाएक खुलने पर तेज हो चली हवा में शराब की गंध जनार्दन के नथनों तक चली गई। जनार्दन को याद हो गया, आया कि भटनागर भी पिए था और ज़ोर बड़ी देर तक पान चबाता रहा। फिर भी शराब तो शराब है। उसने सोचा निगम साहब से कहें कि इस वक्त वह वापस लौट जाए। कल किसी वक्त, किंतु अभी वह अपने ठिठकनेपन में ही था कि निगम साहब ने उसका हाथ पकड़ लिया और भीतर ले चले। बाएँ हाथ से दरवाज़ा बंद करते हुए बोले, आप बहुत ही संकोची हैं भट्ट साहब। निगम साहब सोफे पर बैठ चुके थे। वह अभी असमंजस में ही था कि निगम साहब ने सिगरेट जला ली और उसे हुक्के किसी शकल में लेते हुए बोले, मैं करीब दो घंटे से चुप में पड़ा हुआ था भट्ट साहब। अरे साहब, जाने क्या हुआ, मैं आज एकाएक अपने पास में चला गया। मुझे अपने बाप दादाओं के चेहरे याद आते चले गए और खुद अपना चेहरा जब मैं यहाँ इसी शहर के प्रयाग स्टेशन पर उतरा था और झोले में हाई स्कूल इंटरमीडिएट के सर्टिफिकेटों के साथ सत्तू बंधा पड़ा था और पैसे थे सिर्फ़ सात रुपये। खैर, वो लंबी कहानी है, आपको ज़रा कष्ट दूँगा। नीचे तस्करी गिरी पड़ी है, सामने अलमारी खुली पड़ी है, इसमें थोड़ी दाल मोट लेते आए। वही भगौने में रसगुल्ले पड़े हैं, चार ठो एक दूसरी तसरी में अपने लिए लेते आए और चम्मच। मैं जानता हूँ आप लेंगे नहीं। दरअसल यह चीज़ जिसका नाम शराब है, या तो गिल्टी कॉन्शियस से सफ़र कर रहे लोगों के पीने की चीज़ है, और फिर यह ऋषि मुनियों, शायरों, कवियों के पीने की चीज़। बाकी के जो लोग हैं इसे पीते हैं, अपनी ज़िंदगी और शराब दोनों को ख़राब करते हैं। जनार्दन को लगा निगम साहब इस वक्त धर्मासन पर बैठे से बोल रहे हैं। उनके कहने में एक अमूर्त दबाव सा है। वह उठा, वापस लौटा। तब तक मैं निगम साहब कांच के छोटे छोटे खूबसूरत कटवर्क वाले गिलास का संपूर्ण संपूर्ण कर चुके थे और बर्फ़ के शुगर क्यूब जैसी शक्ल वाली डालियाँ ऊपर तैरती वास्तव में आकर्षक लग रही थी। जनार्दन की उम्मीद के विपरीत इस बार निगम खुद उठ खड़े हुए और जब फ्रिज के पास से लौटे तो बियर मग में शरबत लिए हुए। जनार्दन ने गौर किया कि सोफे पर पालथी मारकर बैठने में निगम साहब पहले कुछ क्षणों को अपने शरीर को साधते हैं, जैसे योगाभ्यास कर रहे हों। पानी और बर्फ़ मिलाकर निगम ने शरबत का गिलास भी ठीक किया, वैसे ही लहजे में तैयार किया जैसे विस्की का गिलास हो।
हाँ तो मैं आपसे कह रहा था कि ये एक ऐसी चीज़ है जो तीसरे पेग पर जाते ही आपको अपनी जगह पर से या तो कान पकड़ के उठा लेती है या कंधे पर हाथ रखते हुए या आपको दूर पास्ट में धकेल देती है या डीप फ्यूचर में। अंग्रेज़ी गलत इस्तेमाल कर जाऊँ तो माफ़ करें। निगम साहब ने अपने सिर को हल्के से झटका तो लगा जैसे सिर पर गिरा पानी झटक रहे हों। जनार्दन को लगा वहाँ राजरानी और भटनागर में के सामने से उठाना आसान था, यहाँ निगम साहब के सामने से चल निकलना मुश्किल है। ऐसा है भट्ट साहब, कभी ज़िंदगी में मौका मिलेगा तो आप भी पावेंगे कि पाँव में चुभे कांटे को निकालना एक चीज़ है और हाथ में तुम्हें फूल को फेंकना बिल्कुल दूसरी चीज़। खैर, ये सुपर लैंग्वेज की चीज़ है, शरबत से समझना मुश्किल है। निगम साहब हंसे तो कमरे के बीचों बीच रखा गया पैडस्टल पंखा भौचंका रह गया प्रतीत हुआ। लीजिए, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं मिस्टर भट्ट। आप तो खैर आदतन चुप बैठे ही हैं, मैं भी खामोश हो जाता हूँ। और आप ये मिराकल देखिए, आज खुद अपनी आँखों से बिल्कुल, बल्कि कहूँ कि कानों से देखिए और आँखों से सुनिए कि मैं अपने भीतर इकट्ठा हो चुकी सुपर लैंग्वेज को आपके शरबत के गिलास में छोड़ देता हूँ, जादुई बुकने की तरह। मैंने आपसे कहा था ना कि तीसरे पैग में यह या तो पास में पहुंचाती है या फ्यूचर में। तो आज जरा गिनकर तीन घूंट शरबत पिए तो सही पहले, और फिर ध्यान लगाएँ आप। तो ज्योतिषी हो जाएँ जनाब। आप जानते हैं कि मैं क्रिमिनल केसेस डील करता हूँ। एक मुवक्किल से मैंने चौथे पैग में उगलवा लिया कि हाँ, उसने 20 साल पहले एक कत्ल किया था जिसमें उसकी नज़दीक नामजद रिपोर्ट तक दर्ज नहीं हुई। गांव की छोटी नदी में बाढ़ आई हुई थी और बाढ़ में दोनों आसामी बह गए। एक ऊपर वाले की कृपा से बच गया, दूसरे की लाश बहा बहकर जाने कहाँ निकल गई। तैराक वह तेज था, मगर गड़ासे की मार के बाद कितना तैरता। तो मिस्टर भट्ट, कहना मैं ये चाहता हूँ आपसे कि आदमी की लाइफ में कुछ खास मोमेंट्स आते हैं। अब देखिए, कोई नहीं जानता कि कब कोई कत्ल कर बैठेगा। भंवर में आप फंस गए, फंस गए। आपको मेरी बातों से लगता होगा कि मैं बहक चुका हूँ। मेरा जवाब होगा कि आप अपनी सही टोन में आ चुका हूँ। मिस्टर भट्ट, आप देखते हैं ना, मैं काफ़ी छोटे कद का आदमी हूँ। जितने में डूब जाऊँ उतनी दूर तक बढ़ जाना मेरी नेचर में नहीं है। मैंने अपनी लाइफ को स्विमिंग टैंक बना लिया है। राजरानी का फ़ोन आपसे पहले मुझ तक पहुँच गया था। लेकिन सवाल यह है मिस्टर भट्ट कि हम ज़रूरत भर से ज़्यादा ही उम्मीद ही क्यों करें दूसरों से। अब देखिए, आपकी वाइफ इतनी वेल एजुकेटेड औरत है कि उन्हें यूनिवर्सिटी या कम से कम कॉलेज में लेक्चरर होना चाहिए। आपने शायद कहीं अप्लाई भी करवा रखी है, मगर मैं प्राइमरी स्कूल चाहता हूँ।
मेरे यहाँ पे स्केल जैसी कोई चीज़, कोई वजूद ही नहीं है। राजरानी कह रही थी कि मास्टर साहब बहुत पवित्र आदमी है, पवित्र आदमी का हाजमा कमज़ोर होता है। यकीन मानिए मिस्टर भट्ट, राजरानी के इस कमेंट पर मैं दीवाना हो गया और पूरा गिलास एक सांस में गटक गया। अपना वाक्य पूरा करते करते निगम साहब ने गिलास उठाया और एक सांस में गटकने के बाद धीमे से मेज पर रख दिया, जैसे विदा कर रहे हों। उनका चेहरा अब और सूफियाना हो गया था। उन्होंने धीमे से आंखों पर से ऐनक हटाते हुए कहा, माइनस थ्री पॉइंट सिक्स है, इसे उतार कर गायब कर दीजिए। चारों तरफ अंधेरे से ज़्यादा दहशत में डालने वाली स्पेस भंवर की तरह घूमती मुझे दबोच लेगी। मगर मेरी नेचर में ही एडजस्टमेंट है। मैं एक एक्स्ट्रा ऐनक हमेशा अपने पोर्टफोलियो में रखता हूँ। जनार्दन को लगा जैसे निगम साहब ऐनक उठाकर नहीं, आंखों पर की चमड़ी उतार कर दिखा रहे हों। वह कुछ हतप्रभ हो गया। शराब पी लेने पर बहकते हैं, कभी गुंडों और कभी फ़कीरों की तरह बोलते हैं, इतना सुन रखा था। कई बार हल्के सुरूर में देखा भी था, मगर आज से पहले हमेशा निगम साहब की ओर से पहल पहल हुई कि उसे यथासंभव जल्दी और निहायत संक्षिप्त वार्तालाप में ही विदा कर दिया जाए। आज पहली बार है कि निगम साहब कुछ इस किस्म की मुद्रा में दिख रहे हैं जैसे सारी रात उसके साथ बितानी हो। सचमुच लगा पौने ग्यारह वक्त हो गया है घर वापस पहुंचते। मीता इस बीच चिंता में रही हैं। यह दरवाज़ा खोलने से पहले ही उसके कौन है की आवाज़ से ही आभास मिल गया था। आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि नौ से ज़्यादा वक्त हो गया हो। अक्सर मीता चिढ़ाती रहती थी कि हो तुम सचमुच मास साहब। सुनील हो चुका था, सुनील सो चुका था। मीता सब्जी गरम करके चौके में चली गई तो वहाँ भी पहुंचकर आसन खींचकर बैठ गया। खाते तक मैं सारी बातें बता दी, यह भी कि कल से एलोपी बाग ट्यूशन पर जाना नहीं है। मुझे इस शख्स की दो बातें बहुत अच्छी लगी, पेट में कपट नहीं, दिमाग में बदी नहीं। कहने लगे कि भट्ट साहब ये बात छोटा तालाब है, पड़े वक्त का ठहरना कीजिए। कौन अपने बारे में यह कह सकता है कि साहब मैं क्रिमिनल केसेस डील करता हूँ, मगर मेरा केस सिर्फ ऊपर वाला डील करेगा। कहाँ क्या इस आदमी की ज़िंदगी में गलत है, कुछ कहा नहीं जा सकता, रहस्य जरूर है कहीं। आखिर कहने लगे कि राजरानी के उनके बीच एडजस्टमेंट है, आरटीओ भटनागर इस एडजस्टमेंट में को तोड़ नहीं सकता। मेरे ख्याल से निगम इन दो औरतों के साथ वैसे ही ज़िंदगी गुजार रहा है जैसे दो ऐनकों के साथ। और मास साहब आप हैं कि दो औरतों के बीच ऐसे हो गए हैं जैसे कोई नदी पार करने को उतावला दो नाव में हो, एक नाव में उसका जिस्म पड़ा हो और दूसरी में आत्मा। मीता खिलखिलाई वह संकोच में पड़ गया। बोला, तुम फिर मेरा मजाक बनाने पर उतर आई। अरे भाई वो भी आई थी सवित्री, बड़ी देर तक अग्रवाल के घर का किस्सा सुनाती रही।
अनुराग नाम है उसका, सवित्री का दीवाना हुआ जा रहा है। कह रही थी, हमारे मास्टर साहब तो देवता आदमी हैं। मैंने मज़ाक में कह दिया, देवता दक्षिणा के लोभी होते हैं। बोली, प्राण भी ले लें तो दिया, जैसे जान न, जैसे न जान पड़े। अच्छा तुम इस धोखे में कभी न रहना कि सीधी गंवार लड़की है, बहुत विटी है। कहती है, शरारत पर उतर आती हूँ तो बहू जी तो अपना गरीब बाप भूल जाता है, लगता है जाने सिर्फ़ ऊपर वाले की बिटिया हूँ। अच्छा सुनो, निगम साहब कुछ मेरी एप्लीकेशन के सिलसिले में कह रहे थे? कह रहे थे, ये स्कूल चलाने का धंधा एक सोशल क्राइम है, खरी समाजवादी सरकार हो तो हम जैसे लोग जेलों में ठूंस दिए जाएँ। चूँकि हमारी सरकार खुद अपने में आज एक ईस्ट इंडिया कंपनी ही है और इसका धंधा भी समाज को लूटना खसोटना है, इसलिए हम जैसे लोगों की गुमटियाँ भी चल रही हैं। और जानती हो मीता, उस आदमी ने अंत में क्या कहा? मीता ने अपना चेहरा पूरी तरह उसके सामने कर दिया, बोली कुछ नहीं। बोले कि आपने मुझे नंगा देख लिया है, मुझे माफ़ कर देंगे तो आपको भी शांति मिलेगी। अजब आदमी है। हाँ, तुम्हारे लिए भगत तारन डिग्री कॉलेज की मैनेजिंग कमेटी के मेंबरों से बात करने का वादा भी कर रहे थे। फ़िलहाल एडहॉक अपॉइंटमेंट ही हो जाता तो भी काफ़ी था, हम लोग अधर में टंगे हुए से ज़मीन पर पाँव टिका लेते। चारपाई पर पहुंचकर जनार्दन ने मीता को धीमे से अपनी ओर किया और मुँह खोलकर ज़ोर से सांस छोड़ी। जरा देखो तो कहीं मेरे मुँह में शराब की बदबू तो नहीं आ रही? मीता को आश्चर्य की मुद्रा में होते देख वह धीरे से हंस पड़ा। नहीं भाई, तुम्हारे माँ साहब ने विस्की नहीं पी है, सिर्फ़ शरबत ही पिया है। मगर निगम साहब की पी हुई जाने क्यों अपने भीतर भी महसूस होने लगी। आज तो दोनों जगह ऐसे संकट में फंस गया कि लग रहा था कि अंधेरे जंगल में भागता घर पहुँचा हूँ। पालतू जानवरों का हाल यही होता है, कहते हुए मीता ने स्नेह से उसके माथे पर हाथ फेरा और उठकर सुनील की बगल में सो गई। वह थोड़ी देर आँखें बंद किए लेटी मीता को गौर से देखता रहा। कितने थोड़े समय में उस कितना स्त्रीत्व आ गया है इसमें, जैसे सूखी नदी में जल आ गया हो। इलाहाबाद पहुँचने से पहले इसका स्त्री होना जैसे सिर्फ़ अपनी देह तक सीमित था, अब जनार्दन के अस्तित्व तक भर गई है। वह उठा, बत्ती बंद की और खुद भी सो गया। इसे संयोग के अलावा क्या कहा जाए कि सितंबर 21वीं को एडहॉक अपॉइंटमेंट की सूचना मिली। इस निर्देश के साथ कि पहले अक्टूबर से ज्वाइन कर लें। 19 से ही एकाएक तबीयत खराब हो गई और लेडी डॉक्टर श्रीमती बरुआ ने तुरंत अस्पताल में भर्ती हो जाने के लिए कह दिया। प्रारंभ में जब असमय तकलीफ़ अनुभव होने लगी, दोनों की यही धारणा थी कि पहली बार भीषण गर्मी झेलनी पड़ लगी है, तीन चार महीने इसी की प्रतिक्रिया होगी, किंतु श्रीमती बरुआ ने कल ही बताया कि कुछ कॉम्प्लिकेटेड केस दिखता है। सुबह स्नान और पूजा से निवृत्त होकर वह सवित्री की प्रतीक्षा करने लगा। वे लोग चाय पी चुके, तब सवित्री पहुँची। मीता ने उसके लिए चाय बचा रखी थी, नाश्ता भी। अभी सवित्री चाय के बर्तन धोने में थी कि जनार्दन यूँ कहता बाहर निकल गया, सवित्री मैं रिक्शा लेने जा रहा हूँ, बहू जी को अस्पताल में भर्ती कराना होगा, तो मेरे लौटने तक घर देखोगी।
सवित्री ने अपनी ही जगह पर स्थिर रहते हुए थोड़ा सा सिर घुमाया और चारपाई पर गद्दे का सहारा लिए बैठी मीता को देखा और फिर चुपचाप सिर झुका लिया। काम निपटाकर वह मीता के पास बैठी। इस बीच मीता का चुप बैठे रहना उस पर बोझ की तरह लगता गया था। वह मीता के अभी तक भी थोड़े गीले बालों को संवारने लगी तो मीता ने हाथ पीछे ले जाकर अपने सिर पर कंधे को झुका लिया। क्यों, क्या बात है सवित्री, तू आजकल एकाएक इतनी खोई खोई क्यों रहने लगी? हम लोगों से नाराज़ है क्या? सावित्री फूट फूट कर रो पड़ना मीता से वहन नहीं हो पाया। वह निहायत थकी सी बिस्तर पर लेट गई। बोली, सावित्री, गरीब बेटी गरीब बेटी को सचमुच एक सिर्फ़ माँ बाप का आसरा होता है, मगर तू फ़िक्र मत कर, शिवचरण को कुछ न होगा। क्या बताऊँ, मैं देखने आती, मेरी खुद से ही गत हो गई है। जाने बचती हूँ कि नहीं, बाबूजी से कह दूँगी, किसी अच्छे डॉक्टर को दिखवा देंगे। अभी पाँच सात रोज पहले तो आया था शिवचरण, तब सिर्फ़ कमज़ोर भर दिखता था। सवित्री चुपचाप उसका माथा दबाती रही। मीता ने अपनी आँखों को बंद कर लिया। सवित्री, हो सकता है इस बार मैं ज़िंदा। सवित्री की मांसल हथेली में उसके होठ दब गए। उसने धीमे से सवित्री की कलाई पकड़ ली। मीता को अस्पताल में भर्ती करते एक्सरे करवाते बारह बज गए। श्रीमती बरुआ ने बता दिया कि गर्भ में बच्चा क्षतिग्रस्त हो चुका है और भीतर ही मर जाए, इससे पहले ही ऑपरेशन करना होगा। लौटते लग, लौटने लगा तब वह लगभग रो पड़ने को था। मीता कुछ देर उसका हाथ चुपचाप पकड़े रही, फिर धीमे से मुस्कुराई। नारी देह के दंड तो भुगतते ही होते हैं सुनील के बाबू। तुम चिंता न करना और सुनो, मेरे संदूक में डाकखाना की पासबुक पड़ी है, रामनगर के यहाँ ट्रांसफ़र करा ली थी, शायद सैंतीस सौ रुपये होंगे। तुम्हें तो पता तक ना होगा, नौकरी करती थी इसलिए हो पाए कुछ जमा। मैंने दो फॉर्म दस्तखत करके रख दिए हैं, जितनी भी जब ज़रूरत पड़े निकाल लेना। हाँ, सौ रुपये सवित्री को दे देना, बाप की बीमारी से परेशानी में है वो लोग, कभी समय निकाल कर देख भी आना। जनार्दन को लगा जैसे डूबे को उबार लिया गया हो। उसके भीतर यही चिंता मंडरा रही थी कि पैसों की अल्पता में कहीं मीता के उपचार में कमी न रह जाए। मीता ने चाबी लेकर से चाबी लेकर वह तेज़ी से घर की ओर चल पड़ा ताकि दो बजे से पहले रुपये निकाल ले। उसने तय किया था कि चार पाँच सौ रुपये थोड़ा एकांत करके लेडी डॉक्टर श्रीमती बरुआ को उनके निवास पर ही दे आएगा ताकि ऑपरेशन करने में कुछ विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा प्राइवेट वार्ड में कमरे की व्यवस्था करवा लेगा। सवित्री सुनील के साथ कैरम खेल रही थी। उसको आते ही फिर भी बाहर निकलने की हड़बड़ी में देख पूछा कि खाना खा लें, मगर वह कहता हुआ बाहर निकल गया। बस आधा घंटा और रुक जाना, जरा डाकघर तक जाता हूँ, बहू जी के लिए खाना तुम ही दे आओगी। इस वक्त के खाने के बाद उन्हें भूखा रहना होगा, कल सुबह ही ऑपरेशन होगा। सवित्री ने अब आँखें उसकी ओर करके देखा तो वह एक क्षण को रुका और कहता गया, बच्चा पेट में ही नष्ट हो गया है, ऑपरेशन करके निकालना जरूरी हो गया है। पहले बीमार पड़ी थी, शायद उसका रिएक्शन हो गया है।
डाकघर से लौटने और अफरा तफरी में कुछ खा लेने के बाद जनार्दन ने सवित्री को मीता के लिए खाना ले जाने को कहा। सवित्री, अपने सामने खिला देना, मेरा जी तो न जाने क्यों डरने लगा है। बरसों के बाद हम लोगों की कुछ ढंग की गृहस्थी बसनी शुरू हुई थी कि यह मुसीबत आ पड़ी। हालाँकि तुम शायद खुद मुसीबत में हो, मगर इधर कम से कम ऑपरेशन हो जाने तक तुम्हें मीता की देखभाल करनी होगी। शिवचरण को मैं देख आऊँगा। तबीयत ज़्यादा खराब हुई तो रमेश डॉक्टर साहब को दिखा। नहीं बाबूजी, ऐसी कोई फ़िक्र की बात नहीं है, अब तो ठीक ठाक है। सवित्री बोली तो जैसे अपने आप से तने जाले साफ करती सी। तुम्हारे लिए मीता ने सौ रुपये देने को कहा था, लौटते में लेती जाना, यहीं ऊपर वाले खाने में रखे रहेंगे। सवित्री ने कोई उत्तर नहीं दिया। वह लगातार आमने सामने पड़ते भी अपने चेहरे को अनुपस्थित कर लेती सी जान पड़ती है। उसके व्यवहार से या चेहरे और आंखों से उन लोगों के प्रति अवज्ञा या अप्रियता झांकती नहीं, किंतु सवित्री में परिवर्तन आया है। यह अब उसके आते जाते काम करते में पतझर में झरते पत्तों की नामालूम सी आवाज़ की तरह अपने को प्रकट करता रहता है। सवित्री आंखों से ओझल हो चुकी थी, मगर उसका सम्मोहन छाया की तरह छूट गया अनुभव होता था। जनार्दन थकान महसूस करता चारपाई पर लेट गया और सुनील को अपने पास बुलाकर सीने पर बिठा लिया। तो उसका मम्मी कहाँ है पूछना सयानों का सा पूछना लगा। मम्मी छिस्टर लेने गई है, सुनील ने फिर पूछा। उसे याद आया इधर वह कहने लगा था, कुछ दिनों से बाद माँ घर से दूर जाएगी और उसके लिए छिस्टर लाएगी। वैसे ही छिस्टर लंगीन। सुनील की अलमारी में रखी गुड़िया की तरफ उठे हाथ को देखते हुए एकाएक उसे वे कुछ क्षण याद आए जब श्रीमती बरुआ का बताना कानों में कुंड की तरह गिरता हुआ अनुभव पड़ा रहा था। उसने पाया कि आंखों में चुभन सी हो रही है। पास में बड़े रजिस्टर ट्रांजिस्टर को उठाते हुए उसने सुनील का ध्यान बटाने का इरादा कर लिया और साथ साथ यह भी सोचता रहा कि प्राइवेट वार्ड में कमरा किराया तो क्या करेगा, लेना ठीक होगा। सुनील के पास साथ खुद वहाँ मीता के साथ रहना या सवित्री को, किंतु वह वहाँ रहने की बात को स्वीकार करेगी भी। उसे अभी काफ़ी फासले पर ही सही कभी कभी जाने क्यों यह आशंका की भी आकार लेती सी मालूम पड़ती कि कहीं मीता को कुछ हो गया तो। हालांकि इस आशंका की कल्पना में उभरते ही वह उसे राह में चलने में पाँव से अचानक उलझ गए गंदे चीथड़े की तरह दूर फेंक देने की कोशिश करता है, लेकिन जाने क्यों इसके बाद भी गर्द की तरह इतना अपने इर्द गिर्द छूट गया ऐसा लगता है कि माँ को खो चुके सुनील के साथ सवित्री के वार्तालाप में होते हुए वह कैसी मानसिक स्थितियों में होगा। क्या इसके बाद भी वह यूं ही सुनील की देखभाल करने आती रहेगी? सवित्री के लौटने तक वह सो चुका था। सुनील भी। दरवाज़ा यूं ही उड़का था। सवित्री का कमरे में आ जाना उसे पता नहीं चला। सवित्री कुछ क्षणों तक उसे चुपचाप और एकटक देखती रही। उसके चेहरे पर विषाद की छाया थी, जैसे कोई दुस्वप्न देख रहा हो। सवित्री रसोई घर में गई। चाय बनाने की तैयारी में भी सावधानी बरतती रही कि शोर न हो। मीता ने कहा था कि अगर सोया न हो तो चाय देकर जल्दी भेज दे सुनील के साथ। सवित्री चाय लेकर नज़दीक पहुँची। इसी बीच जनार्दन की नींद एकाएक टूटी और सवित्री और के रसोई घर में होने को उसने जान लिया था, मगर आँखें बंद किए रहा। सवित्री ने चाय कहा तो आँखें बंद किए हुए ही उसने सवित्री के हाथ से धीमे से यूँ पकड़ा जैसे गहरी नींद में अलसाया मीता समझ रहा उसे। हाथ आगे बढ़ाकर सवित्री को स्पर्श करने की मानसिक तैयारी करते हुए मन में एक अजीब सा धुंधलका था। हाथ पकड़ लेने की स्वच्छ शीतल हवा के किसी झुए को छू लेने की सी अनुभूति हुई। सवित्री ने अत्यंत धीमे शांत मनोभाव से अपना हाथ अलग कर दिया। जनार्दन ने एकाएक अनुभव किया कि मीता जो अक्सर ज़ोर देने लगी है कि वह कुछ कहानी, उपन्यास, निबंध जैसी चीज़ें लिखे तो यह सब असंभव तो है नहीं। मीता का ऑपरेशन सफल हो जाए तो वह वहाँ उसके साथ रहते हुए शुरुआत कर सकता है। मीता के बारे में सोचते सोचते वह सवित्री की उपस्थिति को भूल गया। उसने कहा, बहू जी कहीं थी, सुनील को साथ लेते जाएँगे आप। एकाएक ही उसने सवित्री की ओर देखा और इस एक क्षण में सवित्री का चेहरा पूरा पूरा दिख गया, उसे बेदाग और निश्चल। उसका मन हुआ कि कहे, सवित्री तुम यूँ प्रतिमा सी खड़ी रह होती हो तो स्तुति करने को मन होता है, मगर कहीं इसने एकाएक कह दिया कि बाबूजी हमसे मजाक न किया कीजिए, या कि बाबू साहब हम गरीब घर की बेटी हैं, रोजी की खातिर घरों में काम करती फिरती हैं, मगर हमारी भी इज्जत है। तो उसने अपने भीतर एक सिहरन से अनुभव की और अब तक के सारे सोचे हुए समेट कर एक और रखता हुआ बोला, सवित्री तुम क्या दो चार दिन बहू जी के साथ रह सकोगी? नहीं साहब, बहू जी ने कहा है कि हम गणेशी के साथ यहाँ घर पर रहेंगी। ऑपरेशन के दिन और दो तीन दिन बाद तक बहू जी पप्पू को साथ रखे रख, रखना चाहती हैं। कहती थी यहाँ परेशान होगा, बच्चे को वहाँ रखना ठीक भी नहीं है, ऑपरेशन के बाद तो बहुत आराम की ज़रूरत पड़ेगी। सवित्री एक सांस में कह गई। अपने सिर को उसने किंचित झुका जरूर लिया, मगर उसके बोलने में एक संक्षिप्त सी गरिमा का आभास था। वह कुछ न कह पाने की स्थिति में अटका पड़ा था कि सवित्री आगे बढ़ी और सुनील के कपड़े ठीक करने में जुट गई। सुनील के जूतों में जमी धूल को अपनी धोती के किनारे से पोंछते पोंछते ही वह बोली, आप लोग चले जाएंगे तब हम दरवाज़ा बाहर से बंद करती चली जाएंगी। बहू जी बहुत विश्वास करती हैं ना हमारा, कभी धोखा खा लेंगी तब जानेंगी। हमने बहुत कहा हमें न सौंपिए, मगर मानी नहीं। कहती थी, अरे तू कोई नौकरानी है सवित्री, छोटी बहन है मेरी। जो खुद बड़ा होता है वह दूसरों को भी बड़ा कर देता है, जो खुद नीच होता है दूसरों को भी नीचे गिराते हैं। हमने बहू जी से कहा था कि प्राइवेट में तो रसोई भी बन सकती है, वहीं कुछ स्टोव बर्तन उठा ले जाएं क्या? मना करने लगी कि दो चार दिन के लिए कहाँ इतना बवाल किया जाए, शाम का खाना हमसे यहीं बिना बना लेने को कहा है। आज आप वहीं रहेंगे तो मैया दयाती बनी रहेंगी, तो हंसी खेलती घर लौटेंगी जल्दी ही।
हम तो अभी भी उम्मीद करती हैं बच्चा भी ठीक ठाक होगा। बड़ी बूढ़ियाँ कहती थी कि सात महीने तक के बच्चे ज़िंदा बच जाते हैं, या यूँ यूँ तो बहू जी की ज़िंदगी रही तो देने वाला और भी देता रहेगा। जनार्दन सुनील को जगाना चाहता था, मगर सवित्री की बातों में उलझा सुनील की पीठ पर यूँ ही हाथ रखे रह गया। सवित्री का इस वक्त का धारा प्रवाह बोलना जैसे नदी का बहना था। द्वंद्वों से ऊपर उठी हुई उसकी आवाज़ बीच में बह वह कुछ सहमा था कि नीच लोगों के द्वारा दूसरों को भी छोटा किए जाने की बात कहीं उसने जनार्दन के द्वारा हाथ पकड़ लिए जाने के प्रसंग में तो नहीं कही थी। उसने घूर कर सवित्री की ओर देखा, ऐसा नहीं देखा जो कांच के टुकड़ों की तरह गड़े। अस्पताल को जाते समय जनार्दन कहता गया, सवित्री, ताला चाबी के नीचे दबाकर तुम्हारे लिए रुपए भी रखे हैं, लेती जाना जाते समय। सवित्री साथ साथ बाहर निकलने की बात सोच रही थी, मगर रुक गई। वह सुनील को उंगली थमाए बाहर निकला तो दरवाजे तक निकल आई। मोड़ पर पहुँच चुकने के बाद जनार्दन ने यूँ ही पलट कर घर की ओर देखा तो दरवाजे से लगकर खड़ी सवित्री को देखकर एकाएक उसके भीतर एक अजीब और अभूतपूर्व सी कल्पना कौंध गई। सवित्री पर सोचने से अपने को अलग करता हुआ सा वह अपेक्षाकृत तेज कदमों से आगे बढ़ गया। रात के प्रारंभ होते ही मीता ने सुनील को घर वापस ले जाने को कह दिया। सुनील के साथ खुद भी बरामदे तक आई और सवित्री के ने सुनील को गोद में उठा लिया। तो माथा चुमती बोली, आज आंटी के साथ रहना है सुने? मेरा बेटा तो बड़े बाप पर गया है ना? बड़े प्यार से सवित्री को मौसी के साथ रहेगा। कहानियाँ सुनाने को कहना मौसी से, रुनुक झुनुक मैया, आई रे मंदिरवा वाला गाना भी सुनना। हाँ सवित्री, तुलसी जी का दिया ज़रूर जला देना। और सुन, कल सुबह जल्दी आना, बाबूजी जाएँ तब। और बंद पलकों में से आँसू ओस की बूंदों की तरह प्रकट हो रहे थे। वह चुपचाप मीता को देखता रहा। यह क्षण खुद के विगलित विगलित होने का नहीं था। इस स्त्री को सांत्वना देने का था। यह एहसास होते ही उसने अपने आप को संतुलित कर लिया और संकोच त्याग कर बाएँ हाथ से मीता का माथा सहलाने लगा। इस अंक में यहीं तक, आगे अगले अंक में। धन्यवाद।